अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल में the study hub. तो आज हम बात करने जा रहे हैं एसएससी की तरफ से रिक्वायरमेंट आ चुकी है, नई पोस्टें आई है। मैं आपको बता दूं ये जो टोटल पोस्टें हैं तिरवंजा सौ पोस्टें हैं। तो सारा वीडियो हम वीडियो में हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, इसमें पोस्ट कितनी है, एलिजिबिलिटी क्या है, एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो सारा हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि इसी तरह की डेली अपडेट्स आप तक पहुंच सके। हमारे इस चैनल पर रोज़ जॉब्स अपडेट आती रहती है, उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने जा रहा है। मैं आपको बता दूँ ये जो पोस्टें हैं टेल टेंथ ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन पास है, तो इसके लिए वीडियो को ज़रूर एंड तक देखना ताकि आपको जो है इसके रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड हो। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
मीन
तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं ये जो पोस्टें आई है एसएससी की तरफ से आई है। यहाँ पर आप देख सकते हैं स्टाफ स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की तरफ से ये रिक्वायरमेंट आई है। तो इसमें अगर हम सबसे पहले सबमिशन की बात करें तो इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म्स हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं छः तीन दो हज़ार तेईस से, और इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो भी मैं आपको बता दूं, इसकी जो लास्ट डेट रहेगी वो सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस को रहेगी। और आपको जो है लास्ट डेट मिलेगी पेमेंट के लिए, मतलब आप अट्ठाईस तीन दो हज़ार तेईस तक जो है इसकी पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट आपको ऑनलाइन बेस करनी है और जो इसका एग्ज़ाम होगा वो कंप्यूटर बेस्ड होगा, उसकी भी यहाँ पर डेट हुई दी गई है, जून या जुलाई में जो है आपका एग्ज़ाम कंडक्ट होगा। तो अब अगर हम बात करें आपको इसका एप्लीकेशन फॉर्म कैसे अप्लाई करना है, तो सबसे पहले आपको अपने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करनी है, H S T P dot S S C dot N I C dot in पर जाना है। तो वहाँ से अपने आप को रजिस्टर करना है और वहीं से जो है अपने आप आपने जो है इसका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर देना है। और इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं इसमें जो है कुछ एज रिलैक्सेशन भी दी गई है S C S T candidates के लिए, वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसको भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अब अगर हम इसमें एज लिमिट की बात करें तो मैं आपको बता दूं यहाँ पर आप देख सकते हैं age limit for a particular category of post is mentioned in post detail, वो जो है नीचे पोस्ट डिटेल में मेंशन किया गया है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो उससे पहले अगर हम बात करें एग्जामिनेशन सेंटर्स की, तो मैं आपको बता दूं जे एंड के वालों के लिए मैं आपको बता दूं आपका जो है एग्जामिनेशन सेंटर श्रीनगर और जम्मू में रहेगा, वो भी मैं आपको बता दूंगा, यहाँ पर वो भी डिटेल में दिया गया है, उस पर भी हम बात करेंगे।
कोई सीनियर
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो है जे एंड के में जम्मू, सांबा और श्रीनगर में जो है इसका एग्जामिनेशन सेंटर रहेगा। तो फिर अगर हम इसमें एग्जामिनेशन पैटर्न की बात करें, मैंने आपको पहले ही बता दिया, इसको जो है आपको एक कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, उसमें आपका सिलेबस जो है जनरल इंटेलिजेंस के जो है ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे, उसके बाद जनरल अवेयरनेस के पच्चीस क्वेश्चंस होंगे, इसी तरह क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो है पच्चीस क्वेश्चन होंगे, फिर इंग्लिश लैंग्वेज के जो है पच्चीस क्वेश्चन होंगे। तो टोटल जो है आपको ये टू हंड्रेड मार्क्स का है, sixty minutes eighty minute for candidate eligible for scribers as per paras.
तो इसमें जो है नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी आपकी। यहाँ पर आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी जो है इसमें ईच रॉन्ग क्वेश्चन की जो है नेगेटिव मार्किंग रहेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी जितनी भी इसमें टेंथ पास पोस्टें हैं उनके लिए अलग से सिलेबस मेंशन किया गया है। तो उसमें जो है आपका वो भी मैं आपको बता दूं, जनरल इंटेलिजेंस रहेगा, उसके बाद जनरल अवेयरनेस रहेगा, इसी के बेस पे आपको क्वेश्चंस आएंगे। तो फिर अगर और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बेस पे होंगे, इंग्लिश लैंग्वेज के बेस पे होंगे। फिर अगर हम ten plus two higher secondary level की बात करें तो इसमें भी आपका सेम ही रहेगा, जनरल इंटेलिजेंस रहेगा, जनरल अवेयरनेस रहेगा, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड रहेगा। तो इसी तरह यहाँ पर आप देख सकते हैं, फिर ग्रेजुएशन लेवल का भी नीचे दिया गया है, पूरा मेंशन किया गया है। तो अब अगर हम इसमें पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, ये जो है ग्रेजुएशन लेवल की पोस्ट है। उसके बाद library and information assistant, fertiliser inspector, canteen attendant, Hindi typist, investigator grade. तो इसी तरह यहाँ पर टेंथ पास मैं आपको बता दूँ, कंटीन अटेंडेंट इसमें जो है टेंथ पास है। फिर लेबॉर्ट्री अटेंडेंट, इसमें भी जो है ये भी पोस्ट टेंथ पास है। तो इसी तरह आप यहाँ पर पूरी नोटिफिकेशन डिटेल में देख सकते हैं। इसकी मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। पूरी आप नोटिफिकेशन जो है खुद पढ़ सकते हैं। तो मैं आपको बता दूं इसकी जो फ़ी रहेगी S C S T candidates के लिए कोई भी फ़ीस नहीं है। और जो बाकी कैंडिडेट्स है जैसे कि अनरिजर्व जनरल वाले आते हैं तो उनमें जो है आपको हंड्रेड रुपीज़ पर कैंडिडेट पे करना पड़ेगा। तो आज के लिए हमारी इस वीडियो में था इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।